Hello guys, welcome to my channel. आप देख रहे हैं how to fix tech. दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपका हार्ड ड्राइव शो नहीं कर रहा आपके सिस्टम में, तो इस इशू को आपने कैसे फिक्स करना है। ड्राइव ना शो करने के दोस्तों बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं आपके सिस्टम में, जैसे उसका फाइल सिस्टम अगर आपका गलत है तो उसकी वजह से भी आ सकता है। अगर आपका यूएसबी पोर्ट ख़राब है उसकी वजह से भी शो नहीं करता है। कई बार हार्ड ड्राइव करप्ट हो जाती है उसकी वजह से भी नहीं आता है। चौथा रीज़न दोस्तों आपके सिस्टम में आउटडेटेड ड्राइवर यूज़ करने से हो सकता है। तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और परफॉर्म करते हैं किस तरीके से आपने ट्रबल शूट करना है। ये मेरे हार्ड ड्राइव है दोस्तों, इसको आपने जिस पोर्ट से नहीं चल रहा दूसरे पोर्ट पर लगा के देखना है एक बार इस तरीके से, क्योंकि कई बार आपका पोर्ट भी ख़राब हो सकता है, उसकी वजह से भी एरर आ सकता है। तो जो पोर्ट चल रहा होगा आपके सिस्टम में उस पर लगा के देखना आपको। फिर आपको यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर पर जाना है। आप देख सकते हैं अभी भी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। यहाँ पर ये ये लगा दिया मैंने यहाँ पर दोबारा से इसको, तो इसने डिटेक्ट तो कर लिया लेकिन यहाँ पर शो नहीं हो रहा दोस्तों, आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों आपने न्यू हार्ड ड्राइव या फिर हार्ड डिस्क आपने परचेज करी है, उसको आपने एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव की तरह यूज़ कर रहे हो आप, तो वो कॉन्फ़िगर नहीं होता आपके सिस्टम में, उसकी वजह से ही एरर आता है। तो उसको कॉन्फ़िगर करने के लिए आपको दिस पीसी पे यहाँ पर क्लिक करना है, या फिर आप यहाँ स्टार्ट मेन्यू पे राइट क्लिक कर सकते हैं इस तरीके से। आपको उसके बाद डिस्क मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर जाना आपको। डिस्क मैनेजमेंट आप जैसे ही देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं आप ये ये फ्लक्चुएट हो रही है यहाँ पर मेरी ड्राइव। ये मेरे हार्ड ड्राइव है, ये हज़ार जी बी के मेरे हार्ड ड्राइव है यहाँ पर। तो अनएलोकेटेड स्पेस आप देख सकते हैं, तो इसका मतलब अब हम इसको ईजिली यहाँ से फिक्स कर सकते हैं और ये विजिबल हो जाएगा यहाँ पर। ये अभी मेरे पास तीन ड्राइव है यहाँ पर। अब मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा दोस्तों, सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद न्यू सिंपल वॉल्यूम पर क्लिक करना आपको। आपको उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है, इसको भी आपने बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ देना है, नेक्स्ट कर देना है। यहाँ से अब आपने उसको ड्राइव लेटर असाइन करना है, तो यहाँ पर आपको देखना है कौन सा ड्राइव आपके पास है। यहाँ पर मेरे पास सी डी एफ है, तो मैं इसको न्यू असाइन करूँगा इसको, तो मैं यहाँ पे ई असाइन करूँगा इसको, ई असाइन कर दिया मैंने इसको, नेक्स्ट कर दिया यहाँ से। अब आपको यहाँ पर जो फाइल सिस्टम है इसका, वो अगर आपके सिस्टम में एक्स फैट यूज़ कर रहे हो आप तो वो यूज़ कर सकता है, अदरवाइज आजकल के सिस्टम में एन टी एफ एस आपको चूज़ करके रखना है यहाँ पर। और ये क्विक फॉर्मेट जो है यहाँ पर टिक करके इसको नेक्स्ट कर देना है, यहाँ से इसको फिनिश कर देना है और यहाँ एक बार आपने रिफ्रेश कर देना है।
तो अभी भी आप देख सकते हैं यहाँ पर विजुअल नहीं हो पा रहा है ये सिस्टम। आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है, मैनेज में जाना है, फिर से इस तरीके से भी जा सकता है डिस्क मैनेजमेंट। यहाँ पर अभी शो नहीं कर रहा है यहाँ पर ये, तो मैंने इसका पोर्ट चेंज कर दिया यहाँ पर। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हेल्दी प्राइमरी ये ड्राइव आ चुकी है मेरे पास। अब इसको मैं कट करता हूँ, यहाँ से रिफ्रेश करता हूँ इसको, बट ये यहाँ पर अभी भी शो नहीं कर रहा दोस्तों। मैनेज पे जाके आपको डिस्क मैनेजमेंट जाना फिर से। अभी ये जो इसका जो स्टेटस है अभी रॉ है यहाँ पर ये। दोबारा से इसको मैं असाइन करता हूँ drive letter, change drive letter पर क्लिक करना, आपको ऐड कर देना है। यहाँ से मैं इसको अब एच दे देता हूँ दोस्तों, मैं इसको ओके। अब मैंने एच जैसे ही दिया इसको, ये डिटेक्ट करने लग गया दोस्तों, आप देख सकते हैं। यहाँ से इसको क्लोज करता हूँ मैं और इसको मैं अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ड्राइव मेरे हार्ड ड्राइव है, ये फॉर्मेट करता हूँ मैं अब इसको स्टार्ट, और आपको क्विक फॉर्मेट कर देना है। अब आपको ओके कर देना है यहाँ पर और इसको क्लोज कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 930 जीबी के मेरे हार्ड ड्राइव है, देख सकते हैं आप। इस तरीके से आपको ये शो करना है, क्योंकि कई बार आपके सिस्टम के फाइल साइज या फिर वो ऑटोमेटिक उसको लेटर असाइन नहीं होता है, उसकी वजह से ये यहाँ पर हार्ड ड्राइव नहीं दिखाता है। तो अगर दोस्तों आपका इससे भी फिक्स नहीं हो रहा इशू, आपने ये सब करके देख लिया, तो हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना आपको ड्राइव पर अगर दिख रहा है तो, और उसको यहाँ पर फॉर्मेट करना है इस तरीके से। अब आपने यहाँ पर जो फाइल सिस्टम है इसका एन टी एफ एस चूज़ करके रखना है, जैसे मैंने आपको पहले बोला था। ये मेक श्योर करना है कि ये ड्राइव दिखा रहा हो आपके, इसको स्टार्ट कर देना है, फॉर्मेट कर देना है इसको। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर दो स्टेप हमने ट्राई कर लिए, यूएसबी पोर्ट बदल के, और इसका जो है जो एच ड्राइव के अंदर हमने लेटर भी चेंज किया इसका, और हमने इसको रॉ जो था अनएलोकेटेड को उसको एक पार्टीशन बना दिया उसका, और अब इसके अंदर आप कोई भी डेटा यहाँ से पेस्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों हम तीसरे स्टेप की तरफ जाते हैं। अगर आपका इशू यहाँ से फिक्स नहीं होता है, तीसरे स्टेप में हमें डिवाइस मैनेजर में जाना है। यहाँ पर डिवाइस मैनेजर आपको टाइप करना है यहाँ पर, और डिवाइस मैनेजर में दोस्तों आप जैसे ही जाएंगे सबसे नीचे कर देना आपको, और आपको इस पर जाना है universal serial bus controller USB, इसी की फॉर्म फुल फॉर्म होती है यहाँ पर। और इनको आपने जो यूएसबी के ड्राइवर्स हैं उनको आपको सबको अपडेट कर देना है। अगर येलो एक्सप्लेनेशन मार्क आ रहा है आपके सिस्टम में उसको भी आपने अपडेट कर देना है। विंडो 8, 10 और 11 ऑटोमेटिक से सर्च करने के बाद आपका नेट से यहाँ से कनेक्ट होना चाहिए। मेरा यहाँ पर कनेक्ट नहीं है, मैं आपको जस्ट डेमो के लिए दिखा रहा हूँ किस तरीके से आपको ये अपडेट करना है। सर्च ऑटोमेटिकली करने के लिए आपको नेट से कनेक्ट करके रखना, ऑटोमेटिक ड्राइवर को अपडेट कर देगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने ट्रबल शूट करना है यहाँ पर। और भी ड्राइवर जो यूएसबी से रिलेटेड होंगे यहाँ से आपको सबको अपडेट कर देना है। जैसे यहाँ पर स्टोरेज कंट्रोलर है, इसको भी आपने अपडेट कर देना है इस तरीके से। तो आपका इशू दोस्तों यहाँ से फिक्स हो जाना चाहिए। आपको एक बार रिस्टार्ट कर लेना अपना सिस्टम, आपका इशू फिक्स हो जाएगा। अगर दोस्तों आपका इशू यहाँ से भी फिक्स नहीं होता तो आपके हार्ड ड्राइव अगर करप्ट होगी तो उसके इसमें भी ये इशू आपका सॉल्व नहीं हो सकता यहाँ से, तो आपको मे भी अपनी हार्ड ड्राइव जो है रिप्लेस करनी पड़ सकती है। एक और चीज़ आप कर सकते हैं, जो इसके बीच का जो लगा हुआ है दोस्तों यहाँ से ये केबल, इसको आप चेंज करके देख सकते हैं। कई बार यहाँ पर ये केबल भी ख़राब होती है, उसकी वजह से भी ये एरर आता है आपके सिस्टम में। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस इशू को फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपका इशू फिक्स हो गया होगा। आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching how to fix tech.